राहुल गांधी भारत जोडो यात्रा निकाल रहे हैं 20 नवंबर को यहां यात्रा मध्य प्रदेश में प्रवेश करेगी 21 नवंबर को राहुल गांधी का हेल्ट चेकप किया जाएगा इसके बाद 22 नवंबर को यात्रा फिर से शुरू होकर आगे बढ़ेगी लेकिन उनकी इस यात्रा को लेकर भाश्पा के राश्रीय महा सचिव केलाश विजयवर्गिये ने राहुल गांधी पर तंज कस्ते हुए कहा कि उनकी यात्रा में लोग आते जरूर है क्योंकि वह कभी क्रिकेट खिलते हैं कभी बच्चों के साथ दोर लगाते है लेकिन उन्हें सिरियसली कोई नहीं लेता कोई भी नहीं चाहता कि देश की भागदोर उनके हातों में हो इसलिए इस यात्रा से कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है बता दे कि केलाश विजयवर्गिये ओमकारेश्वर एक आयोजन में सम्मिलित होने आये थे उन्होंने इस दुरान यहाँ भी कहा कि जिस तरह से काशी विश्वनात और महाकाल कॉरिडोर बना है इसी तरह ओमकारेश्वर का कॉरिडोर बनेगा देश के लिए गोरो की बात है क्या उंकार कॉरिडोर में हमें देखने को मिल सकता है बिस्टी द्रोग सो उसके योजना बन रही है भारत सरकार के सवयोग से दुकारिश्वर करदोर में बनेगा और यही नहीं देश के सभी धर्में कि त्थन है जोके हमारे आस्था के केंद्र है सबका विकास पूर्दी जी के नितुस्त में होगा आप देखे रहे हैं अभी खेदारनाथ, पतिरनाथ, प्रामिशुरम, उकाशी विशुनाथ, राम मंदिर बनी रहा है। इसलिए जितने भी आस्ता के केंद्र हमारे सब्सक्राइब बढ़वा नगर में राकिश गुपता जी की रूप में नगरा तरी जुब में आपको बढ़वा दिखेगा और एक प्राकिश शीड़वा दिखाई देगा ऐसे के लोप नगरा विशुनाथ